नमस्कार दोस्तों, genius science में आप सबका बहुत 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 स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में अभी मैं आपको पढ़ाने वाला हूं Oscillation चैप्टर, और ये एक हमारा इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। यानी कि ये चैप्टर के ऊपर आगे हम 3 या 4 चैप्टर का बहुत अच्छी तरह से प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसलिए ये चैप्टर में जो कुछ भी बेसिक डेफिनेशन है, जो बेसिक कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट आपको अगले चैप्टर का स्टडी करने के लिए ये चैप्टर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इसके ऊपर जो कुछ भी डाउट होंगे, कुछ, जो कुछ भी डिफिकल्टी होंगी, वो आप डिफिकल्टी कमेंट करके आप मुझे पूछ सकते हैं <clears throat> और उसके ऊपर मैं स्पेशली वीडियो बना के आप, आपके लिए मैं अपलोड करूंगा। ओके, तो चलो अभी हम देखते हैं Oscillation चैप्टर के बारे में, यानी कि Oscillation किसको कहते हैं। ये देखो अभी आप यहाँ देख रहे हैं एक ऐसा पेंडुलम जैसा है, जैसे की जसं आपण बांधकाम करणाऱ्या माणसाविषयी पाहिलं, बांध-, बांधकाम करणाऱ्या मिस्त्रीकडे तुम्ही पाहिलं असेल की एक दोलक असतो आणि तो दोलक इकडे तिकडे अशा पद-, दोलक असतो, त्याला एक दोरी असते, ओळी, ओळंबा म्हणतो आपण त्याला, ओळंबा, है ना। मग तो ओळंबा काय करत असतो, भिंत सरळ आहे की नाही, एकदम सरळ आहे की नाही ते पाहण्यासाठी आपणास अशा प्रकारच्या ओळंब्याची गरज पडत असते, है ना। आणि मग तो भिंतीला चिकटला जातो आणि दोरी हळुवारपणे सोडली जाते. आणि तशाच प्रकारच्या जर ओळंब्याला आपण काय केलं, जर बाजूला उचललं आणि जर सोडून दिलं तर that will be move in this way, अशा पद्धतीने तो मूवमेंट करेल. और ऐसी जो मूवमेंट होती है उसको कहते हैं हम oscillation, that is called as <clears throat> oscillation. और दूसरे एक बात बता रहा, यानी कि इस तरह से जो कुछ भी बॉडी इस तरह का मूवमेंट करती है उसको भी हम Oscillation कहते हैं. और दूसरी ये जो आप यहाँ स्प्रिंग जैसी बॉडी देख रहे हैं, ये बॉडी क्या कर रहा है, ऊपर नीचे ऐसी मूवमेंट कर रही है, है ना। ये देखो ये कॉन्ट्रैक्ट हो रही है और अपने जगह पे ऐसा Oscillation ये बॉडी कर रही है. अगर ये Oscillation है तो इसको भी, यानी कि ये जो मूवमेंट होती है अप एंड डाउन मूवमेंट, इसको भी हम क्या कहते हैं, this is also called as oscillation. Oscillation different type के हैं, लीनियर Oscillation है और एंगुलर Oscillation है. ये डिफरेंट टाइप के Oscillation के बारे में मैं अभी आपको यहाँ बताने वाला हूं. तो चलो अभी हम देखते हैं आगे का बीट क्या है. चलो तो एक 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 करके डेफिनेशन अभी मैं आपको पढ़ाने वाला हूं. चलो हमारे बुक में, हमारे बुक में एक क्वेश्चन पूछा गया है, इस क्वेश्चन का आप लोग आंसर देने की कोशिश करो. ओके <clears throat> ओके, इस, अ, जो कंसेप्ट है इसका जो है इसका आंसर देने की आप थोड़ा सा कोशिश करो. ओके, तो क्या है देखो, कैन यू रिकॉल, ऐसा आपको कहा गया है, कैन यू रिकॉल यानी कि आपको जो कुछ भी याद है, जो कुछ भी आपने पढ़ा है, आपणास माहीत आहे का. याला मराठीमधून आपणास माहीत आहे का, जर आपल्याला माहीत असेल तर त्याला थोडे आठवा असं सुद्धा म्हटलं जातं. यानी कि थोड़ा सा याद करो, <clears throat> थोड़ा याद करो जो पीछे आपने, जो पिछले कक्षा में जो कुछ भी आपने पढ़ा है उसे थोड़ा सा याद करो, ऐसा आपको कहा गया है। तो देखो यहाँ एक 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 करके मैं बहुत अच्छी तरह से ये चैप्टर आपको पढ़ाने वाला हूं और ये वीडियो आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन दबाओ और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करो, क्योंकि आगे वीडियो देखने में आप इतने मिक्स हो जाते हो, एक सीधा सा लाइक भी करना आप भूल जाते हैं। तो लाइक करो। जब जब आप लाइव सेशन के लिए आ जाएंगे, रिकॉर्डेड videos आप देखोगे, तो उस वक्त पहले आप लाइक करना शुरू कर दीजिए। ओके, पहले लाइक किया करो और उसके बाद, उसके बाद जब आप, आपको लगता है कि ये वीडियो अच्छा है, सर जो पढ़ा रहे हैं ये बहुत अच्छा है और ये दोस्तों के लिए, मेरे फैमिली के लिए, रिश्तेदारों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा है, ऐसा आपको लगता है, तो आप इसको क्या करें, इसके लिंक अपने दोस्तों को शेयर करिए, उनका भी फायदा हो जाए। ओके, तो चलो हम देखते हैं <clears throat> sir, चलो अभी हम यहां देखते हैं <clears throat> कि what do you mean by linear motion and angular motion. Linear motion का मतलब क्या है और एंगुलर मोशन का मतलब क्या है। तो लीनियर मोशन बोले तो क्या है, समझो एक ऑब्जेक्ट है और इस तरह से अपने पाथ पर अगर ये बॉडी इस तरह से कंटिन्यू आना जाना कर रही है, टू एंड फ्रो मोशन कर रही है, तो उसको कहते हैं हम that is called as linear motion. This motion is called as linear motion. ये चैप्टर बहुत अच्छा है, बहुत इजी है, लोगों को टीचिंग करने में ये बहुत दिक्कत आती है और बहुत टेंशन आता है, लोग ये अच्छी तरह से पढ़ा नहीं पाते। ये चैप्टर की खासियत। लेकिन मेरी एक इसके इस बारे में एक खासियत है कि सबसे ज्यादा ये चैप्टर मुझे पसंद आता है। मैथमेटिकल है, कंसेप्चुअल है और बहुत जल्दी समझ में आ जाता है अगर आप शुरू से इसे ध्यान दे के पढ़ रहे हो तो। अगर आप देखेंगे, करेंगे, वैसा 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 अगर कुछ, अ, करोगे तो ये चैप्टर आपकी समझ में नहीं आएगा। लेकिन आपको ये चैप्टर फर्स्ट वीडियो से लेके एंड के वीडियो तक आपको इसे पढ़ना होगा और बहुत ध्यान देके आपको पढ़ना होगा, तभी आपके ये बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा, नहीं तो नहीं। ओके, चलो, what do you mean by linear motion and angular motion. <clears throat> Linear motion के बारे में मैंने आपको बताया कि लीनियर मोशन बोले तो क्या है। समझो अगर कोई बॉडी है, <clears throat> अगर कोई बॉडी है और वो बॉडी कंटिन्यू अप डाउन करती है अपने ही रास्ते पे, इस तरह का आना जाना करती है, तो उसको हम कौन सी मोशन कहते हैं? That motion is called as linear motion. <clears throat> Okay, और दूसरा मैं बता देता हूं एंगुलर मोशन। ये देखो, यहां मैं एक पेन मेरे हाथ में लेके आपको बता रहा हूं, ये दूसरा पेन लेके बता देता हूं।
ओके ओके बेटा, बहुत अच्छी तरह से गाली दे रहा है। ओके बेटा, ओके, तेरी माँ और मेरी माँ एक ही है बेटा। जो कौन भी है, जो कौन भी है, तू मेरा भाई है बेटा, तू मेरा भाई है। अरे उसको रिट्रैक्ट, रिट्रैक्ट मत करो, <clears throat> रिट्रैक्ट मत करो, उसने नाम ही रख दिया है वैसा, उसका लॉगिन नाम ही वैसा है। ओके बेटा, जबरदस्त, उतना इतना प्यार करता है तू मेरे पे, थैंक यू। तेरा लॉगिन नाम ही मेरे जैसा आपने रख दिया, मेरा नाम रखा है आपने। <clears throat> ओके बेटा, ओके ओके ओके, तू मेरा भाई है बेटा, मेरा भाई है रे वो <clears throat> विजय देवकर, वो जो ऊपर वाला है ना, वो मेरा भाई है। ओके चलो, तो उसे कुछ मत करो, उसे रिट्रैक्ट मत करो, कुछ मत करो, वैसे रख दो। <clears throat> तो देखो इस तरह से अगर कोई बॉडी इस तरह से मूवमेंट करती है, देखो इस तरह से मूवमेंट करती है, इस तरह से, तो ये देखो, अ, इसकी जो मूवमेंट होती है ये मीन इस तरह से, तो ये, ये पोजीशन पे है, और बाद में ये बॉडी अगर इस पोजीशन पे जाती है तो ये दोनों पोजीशन में, ये पहली वाली पोजीशन ये है और ये दूसरी वाली पोजीशन ये है, इन दोनों के बीच जो एंगल आपको देखने को मिलता है, जो एंगल आपको देखने को मिलता है उसको कहते हैं हम एंगल। और एंगुलर मोशन बोले तो वो बॉडी जो कुछ भी एंगल डिस्प्लेस करती है उसको हम एंगुलर मोमेंट कहते हैं, एंगुलर मोशन कहते हैं। दूसरी एक बात बता देता हूं मैं, और एक बात बता देता हूं, और एक बात बता देता हूं। समझो ये सेंटर है और समझो एक बॉडी इधर है और ये बॉडी इस तरह से रिवोल्यूशन कर रही है, यहां आ रही है। ओके, तो ये जो एंगल होता है उसका, ये जो एंगल तैयार करती है इधर से लेके यहां तक आते वक्त, ये जो कुछ भी एंगल तैयार करती है, एंगल बॉडी जो कुछ भी एंगल डिस्प्लेस करती है, वो angle this angular motion. Okay चलो, तो उसके बाद <clears throat> उसके बाद आगे का ये रहा एंगुलर मोशन। उसके बाद अभी हम आगे का पॉइंट देखते हैं, आगे का पॉइंट देखते हैं। Can you give some practical examples of oscillations in our daily life? Oscillation के डेली लाइफ के कुछ एग्जांपल्स आप बता सकते हैं क्या, ऐसा यहां पूछा गया है। ओके, तो देखो, then they you can give this some practical examples. Daily life में कुछ एग्जांपल्स बता सकते हैं क्या? हमारा जो पेंडुलम की क्लॉक होती है ना, दीवार पे बिठाए वाली, उसका जो एग्जाम्पल है वही क्या है, एक Oscillation का एग्जाम्पल हम बता देते हैं। समझो कोई बस है, वो बस अगर एक ही रूट पे आना जाना करती है, एक ही रूट पे आना जाना करती है, एक ही रूट पे आना जाना करती है, तो उसे हम ऑसिलेशंस कहते हैं। That is also called as oscillation. यानी कि अगर बॉडी एक ही रास्ते पे कंटिन्यू आना जाना करती है तो उसको Oscillation कहा जाता है। ओके, और आगे का बीट क्या है देखो, then what do you know about the restoring force, what do you know about the restoring force. Restoring force का मतलब क्या है? ओके, तो रिस्टोरिंग फोर्स हम किसको कहते हैं? तो रिस्टोरिंग फोर्स देखो, अगर कोई स्प्रिंग है, ये दो, ये देखो ये स्प्रिंग है, और ये स्प्रिंग को अगर हम उठाते हैं, ये कॉम्प्रेस होती है। समझो हमारी पेन की, हमारी जो पेन होती है, ये देखो इस तरह की जो पेन है, ये पेन में एक स्प्रिंग होती है, इसमें एक स्प्रिंग होती है। देखो आपको मालूम है, ऐसे पेन में जब इसको जब हम रोटेट करते हैं तो रिफिल बाहर आती है, है ना, इस तरह से बाहर आती है। और इसको हम पूरा क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं तो रिफिल अंदर जाती है। लेकिन ये रिफिल को अंदर बाहर करने के लिए जो कोई हेल्प करता है उसको कहते हैं हम स्प्रिंग। और स्प्रिंग को हम थोड़ा सा रोटेट करते हैं, यानी कि उसको दबा के रख देते हैं, प्रेस करके रख देते हैं, यानी कि जब रिफिल बाहर आती है तो स्प्रिंग ऐसी कॉम्प्रेस में रहती है, और जब इसको हम रोटेट करते हैं तो पेन अंदर चला जाता है और स्प्रिंग उसको धकेल देती है ऊपर। यानी कि इस तरह का जो मोशन करने के लिए मोशन जिस जहां होती है उसको भी हम Oscillation कहते हैं। और अभी जो आप बाजू में देख रहे हैं ये भी एक Oscillation ही है। This is also called as oscillation. Okay, ये रिस्टोरिंग फोर्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। दूसरा एक एग्जांपल बता देता हूं मैं, आपकी जो <clears throat> गेम जो बच्चे की बच्चों के रहते हैं ना गेम्स खेलने के लिए, जो मोटार वगैरह, चाबी की मोटार वगैरह रहती है, उसको हम चाबी देते हैं और चाबी देके उसमें अंदर एक स्प्रिंग होती है, तो स्प्रिंग में हम एक फोर्स स्टोर करके रख देते हैं, फोर्स स्टोर करके फोर्स रख देते हैं, उसको हम रिस्टोरिंग फोर्स कहते हैं। यानी कि उसको जो कुछ भी हम चाबी घुमाते हैं, चाबी घुमाने के बाद अंदर एक स्प्रिंग होती है, वो कंप्लीटली कॉम्प्रेस है, इसकी रोल होके परफेक्ट रोल होके बैठती है। और उसकी जब हम चाबी छोड़ देते हैं तो वो रिलैक्स होती है, रिलैक्स होती है वो स्प्रिंग, और स्प्रिंग रिलैक्स होने की वजह से वहां एक, अ, कुछ गियर वगैरह होते हैं, और वो गियर क्या करते हैं, उसी व्हील को रोटेट करती है, और रोटेट करने की वजह से जो कुछ भी वो प्ले जो टॉयज होते हैं, जो कुछ भी टॉयज होते हैं, वो टॉयज वर्क करने लगते हैं, और उसका जंपिंग वगैरह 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 कुछ डिफरेंट कंसेप्ट वहां बिठाए जाते हैं। ओके, और आगे का बीट बता देता हूं, आगे का पॉइंट, तो इस तरह से ये जो बीट है, ओके, इस तरह का concept. Then all musical instrument, ये देखा रिस्टोरिंग फोर्स के बारे में मैंने अभी आपको बता दिया है। इसके बाद all musical instruments make use of oscillation. Musical instrument जो होते हैं ना हमारे, जो हारमोनियम होगा, उसके बाद जो दूसरा मैं आपको बता देता हूं, हारमोनियम के बाद <clears throat> दूसरा हमारा फ्लूट है, फ्लूट की एयर वाइब्रेट करती है। जो हमारा वीणा होती है भजन कीर्तन में जो हम वीणा का इस्तेमाल करते हैं उसमें भी वाइब्रेशन होता है, वो भी इस तरह से ही काम करता है। बहुत सारे ऐसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह होते हैं, तो ये पूरे के पूरे किस पे काम करते हैं, Oscillation पे ही काम करते हैं। यानी कि वहां की जो वायर होती है, जो वायर होती है मेटल की, हम उंगली से उसे प्लग करते हैं और उंगली से प्लग करने के बाद वो जगह पे प्लग करती है और जगह पे प्लग करने के बाद वो एक Sound प्रोड्यूस करती है, है ना। That is also working on the basis of oscillation. Okay, और देखो all musical instruments make use of oscillation. क्या you can you identify where, बहुत सारा बता दिया मैंने। फ्लूट के बारे में, फ्लूट के बारे में बता दिया। हारमोनियम में वही होता है, जो हम सारंगी बजाते हैं ना, सारंगी, उसमें वो बहुत सारे पतले पतले यानी कि प्लेट्स होते हैं, छोटे छोटे फॉइल होते हैं, और जब हवा हम अंदर से फूंक देते हैं तो हवा, हवा बाहर आते वक्त वो प्लेट वाइब्रेट होती है और वहां से Sound प्रोड्यूस होता है। यानी कि ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल आपको बता सकता हूं, आप बता सकते हैं, यानी कि आपको भी मालूम है कि वहां आपको ये Oscillations की एग्जाम्पल आप वहां बता सकते हैं। और उसके बाद <clears throat> why does ball floating on water, why does ball floating on water bobs up and down if pushed down and released. यानी कि पानी के सरफेस, पानी पे अगर आप देखते हैं, समझो एक थर्माकोल का बॉल वगैरह आपने रख दिया है, तो वो क्या करता है, वो अप एंड डाउन परफॉर्म करता है, अप एंड डाउन परफॉर्म करता है वहां। यानी कि अप एंड डाउन क्यों परफॉर्म करता है, क्योंकि वहां जो कुछ भी <clears throat> अप एंड डाउन परफॉर्म करता है and up and down perform करने की वजह से इस तरह से जो पानी में उसे अगर आप दबा के रख देते हैं तो जब वो ऊपर आता है तो ऊपर आता है तभी तो इस तरह का मोशन करता है। ओके, चलो आगे का बीट मैं आपको बता रहा हूं। कैन यू रिकॉल मैंने अभी आपको बता दिया। तो इसमें ये देखो दूसरा एक बीट आपको बता रहा हूं यहां। तो क्या है देखो, Oscillations in a very common. देखो इंट्रोडक्शन मैं आपको बता रहा हूं, ओके, तो इंट्रोडक्शन बता रहा हूं इस चैप्टर का। तो क्या है देखो, Oscillations is a very common, ये कॉमन है। देखो अभी आप यहां देख रहे हैं हमारे डेली लाइफ में बहुत सारे ऐसे एग्जांपल्स आपको देखने को मिलते हैं Oscillation के बारे में।
Interesting phenomenon in the world of physics, यानी कि फिजिक्स में ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। हमारे चैप्टर, चैप्टर में जो कुछ भी दिया गया है बोर्ड का मटेरियल, बोर्ड के बुक में, वही आपको मैं बता रहा हूं। और उसके बाद अगले बीट में मैंने बनाने वाला मटेरियल है पूरा। Okay, oscillation is very common, ये कॉमन है, सब जगह आपको देखने को मिलता है। अगर आप खेती में घूमते हैं तो पत्ते हिलते हैं, अगर रास्ते में कोई अगर आने जाना वाला पीपल करता है तो वो भी देखने को मिलता है आपको, वही Oscillation है। अगर कपड़े सूखने के लिए अगर कोई किसी रस्सी के ऊपर आपने डाल दिए तो वहां भी आपको ये फेनोमेनल देखने को मिलती है। यानी कि हर जगह ये जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस आपको देखने को मिलती है और इसको ही हम कहते हैं, this is also called as, this is also called as oscillation, और इसको ही हम Oscillation कहते हैं। समझ रहे हैं ना आप? ओके, तो इसके बाद <clears throat> दूसरा पॉइंट है, in our daily life we come across various examples of oscillatory motion. जो है पॉइंट, ये बहुत इंट्रोडक्शन बहुत अच्छी तरह से दिया है ये चैप्टर का, बहुत अच्छी तरह से, बहुत जबरदस्त समझ में आ जाएगा आपको। हाँ, in our daily life book में दिया है, मैंने मेरा सेंटेंस कुछ भी इसमें नहीं ऐड नहीं किया है, बस मैंने पैराग्राफ को छोटे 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 वाक्यों में कन्वर्ट किया है, बस इतना ही, लेकिन बुक का ही मटेरियल है ये। Okay, oscillations in very common. उसके बाद in our daily life we come across various examples of oscillatory motion. Various examples कौन से कौन से? Like rocking of the rocking of a cradle, मालूम है आपको। उसके बाद स्विंगिंग ऑफ अ स्विंग, झोका वगैरह अपन म्हणतो त्याला, झोका। Motion of pendulum of a clock, जो दीवार पे होती है ना, पेंडुलम की क्लॉक होती है, उसका जो दोलक होता है वो दोलक कंटिन्यूअली इस तरह से मूवमेंट करता है। Okay, the vibration of guitar और वायोलिन स्ट्रिंग, गिटार की जो स्ट्रिंग होती है उसकी जो वायर होती है, नहीं तो वायोलिन मालूम है आपको, कंधे पे पकड़ के ऐसे वो बजाया जाता है। Up and down motion of needle of sewing machine, जो सिलाई मशीन होती है कपड़े सीने के लिए जिसका इस्तेमाल किया जाता है, उसी मशीन का इस तरह से Oscillation होता है, वही वाला है। The motion of the prongs of vibrating tuning fork, the motion of prongs of vibrating tuning fork, जो वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फोर्क होता है, ट्यूनिंग फोर्क मालूम है ना आपको, ये देखो इस तरह का ट्यूनिंग फोर्क होता है, ये वाला ट्यूनिंग फोर्क होता है, और इसको अगर हम किसी रबरी पैड के ऊपर उसको मार देते हैं तो उसका वाइब्रेशन इस तरह से आपको देखने को मिलता है। Okay, that is called as tuning fork. <clears throat> और वो मेटल का होता है, मेटल का होता है, आयरन का वगैरह होता है, वो मेटल का बनाया हुआ, अलॉय का बनाया जाता है वो अलॉयज, दो या दो से ज़्यादा मेटल्स मिक्स करके एक अलॉय के साथ, अलॉय की मदद से उसको बनाया जाता है। और रबर पैड पे जब हम उसका हैमरिंग करते हैं तो वो हैमर करता है और उसमें से एक आवाज़ आता है, और इसे मराठी में <clears throat> नाद काटा कहा जाता है, नाद काटा।
प्रोंग्स, ये देखो ये प्रोंग्स है, तो इसके क्या कहता है, ये जो होता है ना इस तरह का, ये प्रोंग होते हैं, ये दोनों प्रोंग होते हैं, दोनों भी प्रोंग, और ये स्टेम होता है, स्टेम, और उसका वाइब्रेशन करने के बाद उसकी जो प्रोंग होते हैं ना, ये प्रोंग इस तरह का वाइब्रेशन करते हैं, <clears throat> वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फोर्क। उसके बाद ऑसिलेशंस ऑफ अ स्प्रिंग, ये देखो स्प्रिंग का Oscillation अभी आप यहां देख रहे हैं, this is called as oscillation, है ना। और यहां जो अपना नाम भी आप देख रहे हैं, ये भी Oscillation है। ये कैसा, एक बार वेव जा रही है, उसके बाद दूसरी वेव जा आ रही है, दूसरी वेव, ये जो साइंस अपना है ना, genius science, ये भी इस तरह का मूवमेंट है यहाँ। और आगे in this case the motion repeated after certain interval of time is called periodic motion. अगर कोई मोशन ऐसी पीरियोडिकली होती है तो उसको क्या कहते हैं, that is called as periodic motion. और एक बार in this case, in this cases, ये पूरे के पूरे केसेस में ये देखो स्विंग, स्विंग मशीन की जो नीडल होती है, ये नीडल ऐसी कॉन्स्टेंटली मूवमेंट करती है। मोशन ऑफ पेंडुलम क्लॉक, ये इस तरह का, ये जो है ना, ये सेम वाला, सेम वाला इस तरह का भी ये Oscillation करते रहता है। वायलिन ऑफ गिटार की जो वायर होती है वो भी है, एक फिक्स ऐसे इंटरवल पे वो काम करती है, और इंटरवल पे काम करने की वजह से उसको क्या कहते हैं, that is called as, okay. और उसके बाद <clears throat> उसके बाद आगे का पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं, here the motion of an object is, देखो periodic motion है, यानी कि इसको एक Oscillation करने के लिए, एक Oscillation करने के लिए जो कुछ भी टाइम लगता है वो हर बार एक ही उतना ही टाइम लगता है, इसलिए इसको हम कहते हैं periodic motion, periodic motion कहते हैं। और मैंने जो मेरी जो डेफिनेशन है वो मैं आगे बता रहा हूं, मेरा मटेरियल आगे है, आगे बोले तो ये थोड़े से पैराग्राफ मुझे थोड़े से अच्छे लगे, अच्छे लग गए, क्योंकि ये बताने के लिए, एग्जाम्पल्स वगैरह बताने के लिए थोड़ा सा बच्चों को ईजी जाएगा, इसलिए थोड़ा सा ये पैराग्राफ मैंने रखा है। आगे का भी एक दो पैराग्राफ मैंने रखे, लेकिन मेरे डेफिनेशन आगे मैंने उस वक्त यानी कि periodic motion में इसमें भी मैंने दिए हैं, ये आगे आपको देखने को मिलेंगे। Here the motion of object is mostly to and fro और अप एंड डाउन। <clears throat> ये देखो ये अप एंड डाउन मोशन है, है ना, ये अप एंड डाउन, ये नीचे जा रही है स्लोली और ये स्लोली ऊपर आ रही है, इस तरह से स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग की जो मोशन है ये भी अप एंड डाउन की मोशन है। और ये टू एंड फ्रो, अगर आप ये बॉब देखते हैं तो बॉब का टू एंड फ्रो मोशन है, लेकिन आप यहां देखते हैं ये जो इसका मीन पोजीशन दोनों के दर, दोनों के बीच में जो कुछ भी एंगल तैयार होता है और ये जो कुछ भी एंगल फॉर्म करता है उसको हम एंगुलर सिंपल हार्मोनिक मोशन कहते हैं, जो कि मैं आगे आपको बताने वाला हूं। और एक बार देखो, here the motion of object is mostly to and fro. To and फ्रोला मराठीमध्ये इकडून तिकडे म्हणतात आणि अप अँड डाऊन म्हणजे वर खाली, अशा पद्धतीने ये मोशन होती रहती है। ओके, चलो आगे का बीट बताते हैं। मतलब <clears throat> तो देखो ये फोर्थ पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं, oscillatory motion is a periodic motion. Periodic का मतलब आपके समझ में आ गया होगा। अगर कोई बॉडी इस तरह से आना जाना कर रही है एक ही पाथ पे, तो उसको हम Periodic Motion कहते हैं। That is called as periodic motion. और उसका आने जाने के लिए उसका जो कुछ भी टाइम लगता है, तो हर एक सेट ऑफ मूवमेंट के लिए लगने वाला टाइम हर एक मूवमेंट में सेम होता है, और इसीलिए इसको हम Periodic Motion है, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, यानी कि ये जो मूवमेंट होती है after equal interval of time में होती है, इसलिए इसको हम Periodic Motion कहते हैं। ओके, और आगे का बिट देखो, इन दिस चैप्टर, ये चैप्टर में Oscillation चैप्टर में क्या है, we shall see that the displacement, displacement के बारे में, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, डिस्प्लेसमेंट यानी कि एक्स है, वेलोसिटी v है और एक्सेलरेशन ये, ये आपको यहां लर्न करना है। Okay, for the motion can be represented by sine and cosine function. <clears throat> कौन से फंक्शन में? साइन एंड कोसाइन फंक्शन में, यानी कि, अ, ये देखो साइन थीटा और कोसाइन थीटा यानी कि कॉस थीटा, इसमें साइन एंड कोसाइन फंक्शन में आपको इसको लर्न करना है। इसलिए these functions are known as harmonic functions, और इनको क्या कहा जाता है? हार्मोनिक फंक्शंस कहा जाता है। <clears throat> ओके, तो इस तरह से इसको आप हम हार्मोनिक मोशन भी कहते हैं। अगर इसमें कुछ डाउट है, कुछ डिफिकल्टीज है, तो आप कमेंट भी करके मुझे आप पूछ सकते हैं। उसके बाद then therefore an oscillatory motion obeying such functions is called harmonic motion. और एक बार देखो, oscillatory motion, अगर कोई Oscillation करने वाली बॉडी अगर ये फंक्शंस अगर वो फॉलो करती है, ओबे करती है, तो उसी मोशन को हम क्या कहते हैं? That is called as harmonic motion. Harmonic का मतलब होता है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। अगर एक बॉडी है, समझो ये बॉडी है और एक ही रास्ते पे अगर आना जाना कर रही है, बॉडी इधर यहां से निकल के बॉडी यहां आ गई, यहां से ओरिजिनल पोजीशन पे आ गई, बाद में ये बॉडी इधर एक्सट्रीम लेफ्ट पे आ गई और बाद में मीन पोजीशन पे आ गई, यानी कि मीन पोजीशन पे निकल के एक्सट्रीम राइट जाके एक्सट्रीम राइट से मीन पे आके मीन से एक्सट्रीम लेफ्ट पे जाके लेफ्ट से बाद में वो मीन पे आने के लिए उसको जो कुछ भी टाइम लगता है वो टाइम हर एक सेट ऑफ मूवमेंट के लिए वो टाइम सेम लगता है, कांस्टेंट लगता है। और सेम और कांस्टेंट लगने की वजह से उसको हम कहते हैं that is called as, that is called as periodic motion. और उसी मोशन को हम कौन सी मोशन कहते हैं? That motion is called as periodic motion, और उसको हम Periodic Motion कहते हैं।
<clears throat> ओके, तो देखो आगे का बिट बता रहा हूं, आगे का। Then okay, ये देखो मैंने ये आपको यहां बता दिया है। ओके, इस तरह से। Therefore harmonic functions obeying the functions, such functions called as harmonic motion. अगर वो साइन कोसाइन का फंक्शन अगर वो फॉलो करती है तो वो this is also called as harmonic motion. After studying this chapter, ये चैप्टर स्टडी करने के बाद you will able to understand the use of appropriate terminology of describe oscillation. Actual oscillation का मीनिंग आपके समझ में आ जाएगा। Simple harmonic motion this is called as S H M, यानी कि ये चैप्टर लर्न करने के बाद आपको इस बारे में अच्छी तरह से आप एक्सप्लेनेशन कर पाओगे। Then graphical representations of S H M, graphical representation of S H M, energy changes during S H M, energy changes during S H M, damping of oscillations, damping यानी कि Oscillation, डैम्प Oscillation है इस तरह से। अगर शुरू में Oscillation ज़्यादा होती है लेकिन धीरे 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 वो कम कितने होते हैं, कम होते जाते हैं। और लास्टली हम मैं आपको बताने वाला हूं रेजोनेंस, यानी कि ये चैप्टर जब आप पढ़ोगे तो शुरू में मैं आपको Oscillation बताने वाला हूं, उसके बाद सिंपल हार्मोनिक मोशन के बारे में, और इसके दो टाइप जो होते हैं, एक लीनियर सिंपल हार्मोनिक और दूसरा angular simple harmonic motion, graphical representation of S H M, उसके बाद energy changes during S H M, यानी कि अगर कोई बॉडी एस एच एम परफॉर्म कर रही है तो उसका एनर्जी किस तरह से बदलता है ये भी आपको देखने को मिलेगा। और उसके बाद damping of oscillations, damping of oscillations बोले तो शुरू में Oscillation ज़्यादा होते हैं और धीरे इस तरह से बड़े होते हैं शुरू में, और बाद में ऐसे करके धीरे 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 कम होते, और इसको कहते हैं हम डैम्पिंग ऑफ Oscillation. और उसके बाद है जो बीट है वो है रेजोनेंस। रेजोनेंस का मतलब है कि अगर दो बॉडीज है, अगर उनकी वाइब्रेशंस, उनका Oscillations अगर एक ही बार आपको देखने को मिलता है तो एक रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड आपको स्पेशली देखने को मिलता है, उसको कहते हैं हम रेजोनेंस। तो ये रेजोनेंस वाला भी बीट हम बाद में पढ़ने वाले हैं। ओके दोस्तों, अगर इसमें कुछ डाउट है, कुछ डिफिकल्टीज है तो आप थोड़ा सा, अ, कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं, पूछ सकते हैं, उसके ऊपर मैं स्पेशली वीडियो बना के आपके लिए मैं पेश करूंगा। ओके, तो इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Oscillations पढ़ने वाले, सॉरी periodic motion के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। देखो this one is periodic motion, explanation of periodic motion. Periodic motion किसको कहते हैं, वो किस तरह से है, उसके डेफिनेशंस वगैरह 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 हम डिटेल में बाद में पढ़ने वाले हैं। अगर इसमें कुछ डाउट है, कुछ डिफिकल्टीज है तो कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक जय हिंद, जय भारत बच्चों, bye bye, take care, thank you.